चलिए Fraction के सेक्शन में जो होता है हम अगला जो टॉपिक लेते हैं वो है converting a mix fraction into an improper fraction and vice versa. पहले हम समझ लें कि Proper Fraction होता क्या है। Proper Fraction वो Fraction होता है जब जो होता है न्यूमरेटर का जो होता है लेस होता है डिनोमिनेटर से, तो उसे कहेंगे हम Proper Fraction। जैसे सिक्स बाई ट्वेल्व या नाइन बाई थर्टीन, तो ये होता है आपका जो होता है Proper Fraction। दूसरा होता है Mixed Fraction। Mixed Fraction में क्या होता है, इसमें कॉम्बिनेशन होता है, एक जो होता है आपका होल नंबर रहता है और साथ में एक पार्ट जो होता है Fraction होता है। जैसे कि थ्री वन बाई फोर, तो इसमें थ्री हो गया आपका होल नंबर और वन बाई फोर हो गया है Fraction, तो ये हो गया आपका Mixed Fraction। एक और होता है Improper Fraction। Improper Fraction ठीक उल्टा होता है Proper Fraction का। उसमें होता है कि न्यूमरेटर जो होता है बड़ा होता है और डिनोमिनेटर छोटा होता है। जैसे सिक्स बाई टू या फिर सेवन बाई थ्री होता है। इस तरह से जो होता है Improper Fraction होता है। कन्वर्ट कैसे करेंगे, अगर Mixed Fraction को हमें करना है Improper Fraction में कन्वर्ट करना है तो हम कैसे करेंगे। जैसे कोई भी हम एग्जांपल लेके चलते हैं, जैसे कि फाइव थ्री बाई फोर, तो हम जो होता है जो डिनोमिनेटर है उससे जो होता है होल नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे फाइव फोर जा ट्वेंटी और ऊपर जो थ्री है न्यूमरेटर उसको हम ऐड करते हैं, तो ये बन जाता है आपका जो five into four, five four twenty plus three that is twenty three upon four. जो नीचे जो होता है वो आपका जो होता है डिनोमिनेटर का जो नंबर रहेगा वही रहेगा। एक और है जो है Like Fraction होता है और अनलाइक Fraction होता है। Like Fraction जैसा कि दिखता है कि जो डिनोमिनेटर जो होता है सेम होना चाहिए, जैसे कि आपको two by four and three by four, तो ये हो जाएगा आपका Like Fraction। दूसरा यदि हो जाएगा टू बाई फोर और थ्री बाई सेवन होगा, that is unlike fraction. Improper fraction को कन्वर्ट करने के लिए जो है Mixed Fraction में कन्वर्ट करने के लिए हम डिवीज़न का प्रोसेस करते हैं। एक सिंपल सा हम एग्जांपल हम ले लेते हैं, जैसे कि 52 डिवाइडेड बाई 5 अगर हम करें तो इसका जब हम डिवीज़न करते हैं तो फाइव का डिवीज़न करेंगे तो 10 से यदि मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन फाइव या फिफ्टी हो जाएगा और जो होता है टू रिमाइंडर बचेगा। तो Mixed Fraction हम क्या करते हैं, जो हमारा जो आपका जो टेन आया वो टेन जो होता है आपका होल नंबर बन जाएगा, और जो डिनोमिनेटर में जो आया, डिनोमिनेटर में उस नंबर को लेंगे जिससे हमने डिवाइड किया। जैसे कि मान लीजिए कि फाइव लिया है हमने इस बार, तो फाइव डिनोमिनेटर में चला जाएगा और जो रिमाइंडर है वो न्यूमरेटर में चला जाएगा, तो ये बन जाएगा टेन टू बाई फाइव। अब हम लोग सीखेंगे जो होता है यदि दो अनलाइक Fraction दिया है तो उसको जो है लाइक Fraction में कैसे कन्वर्ट करेंगे। जैसे कोई भी एग्जांपल ले लीजिए, जैसे कि थ्री बाई फाइव है और फोर बाई फिफ्टीन है, मान लीजिए कि इसमें है, तो हम लोग क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर का नंबर है जैसे फाइव और फिफ्टीन, इसका हम जो होता है LCM निकालेंगे। फाइव और फिफ्टीन का अगर हम LCM निकालेंगे तो फिफ्टीन आएगा। तो हम क्या करेंगे, जो होता है जो डिनोमिनेटर है उससे हमें फिफ्टीन करना है, ठीक है। जैसे कि थ्री बाई फाइव जो पहला नंबर था तो फाइव से फिफ्टीन होगा, थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे फिफ्टीन हो जाएगा। और जैसा कि हम जानते हैं कि जो हम डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे वही न्यूमरेटर से भी मल्टीप्लाई करना होगा, इसलिए थ्री से ऊपर ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि nine by fifteen. Similarly four by fifteen का जो होता है उसमें जो होता है एज इट इज़ ही रहेगा, क्योंकि उसमें जो होता है फिफ्टीन ऑलरेडी है दूसरे नंबर में, इसलिए हम जो होता है as it is four by fifteen ही रहने देंगे। और इस तरह से जो होता है ये Like Fraction बन जाएगा, क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर फिफ्टीन हो जाएगा, सेम हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं कि कंपेयर कैसे करेंगे दो फ्रैक्शंस को। तो अगर Like फ्रैक्शंस है, Like Fraction के जैसा हम लोग जानते हैं कि डिनोमिनेटर इक्वल होना चाहिए, तो उसमें अगर हम कंपेयर करेंगे कोई भी नंबर जैसे कि टू बाई सेवन और थ्री बाई सेवन, तो सेवन सेवन कॉमन है, तो अपर नंबर जो लेंगे, जैसे टू बाई सेवन में टू है और थ्री बाई सेवन में थ्री है, तो थ्री बाई सेवन जो होता है बड़ा होगा, तो जो बड़ा वाला नंबर रहेगा वो बड़ा रहेगा। दूसरा है, यदि हमारे पास जो तो अनलाइक Fraction है उसमें यदि न्यूमरेटर सेम है, जैसे कि सेवन बाई थर्टीन और जो होता है सेवन बाई सिक्सटीन अगर है, तो जो जिसमें जो होता है छोटा नंबर होगा नीचे का वो बड़ा रहेगा और जो बड़ा नंबर रहेगा वो छोटा होगा। जैसे कि पहला जो नंबर था हमारा उसमें वो जो होता है आपका बड़ा रहेगा और दूसरा जो होता है आपका छोटा हो जाएगा। इसके बाद के जितने भी देखिए, तो यदि हम जैसे कंपेयर करना चाह रहे थे, comparing two unlike fraction with different numerators, ये करने के लिए जो होता है सिंपली हम LCM करेंगे। LCM करने के बाद सेम सारे प्रोसेस करेंगे जो होता है, जैसे कि अगर कोई नंबर हम ले लेते हैं फाइव बाई सिक्स और टू बाई फाइव, यदि हम कंपेरेटिव देखना चाहते हैं कौन बड़ा है और कौन छोटा है जो होता है, तो हम उसका जो होता है डिनोमिनेटर का जो है LCM निकालेंगे। जैसे सिक्स और फाइव है, क्योंकि इसका जो होता है फर्दर डिवीजन नहीं हो सकता है, तो सिक्स और फाइव मल्टीप्लाई होगा और ये सिक्स फाइव थर्टी जो होता है आपका ये हो जाएगा LCM. इसी तरह से हम न्यूमरेटर का देख लेंगे, यदि फाइव बाई सिक्स है तो सेम दोनों पे मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो ये लगभग हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी हो जाएगा। और सेकंड जो है जो टू बाई फाइव है उसमें जो हमारे पास सिक्स है तो सिक्स से मल्टीप्लाई न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में करेंगे तो ये लगभग जो होता है ट्वेल्व बाई थर्टी आ जाएगा। तो इसमें अगर हम कंपेयर करेंगे तो हमारा जो होता है जो न्यूमरेटर देखेंगे हम, न्यूमरेटर यदि बड़ा है तो वो जो होता है ग्रेटर हो जाएगा। जैसे ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी बड़ा है ट्वेल्व बाई थर्टी से, तो वो जो होता है ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी हो जाएगा। एक और मेथड है, अगर हम अभी अध्ययन किए थे जो होता है, जो हमने पढ़ा जो है कि कंपैरिजन के लिए एक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड भी है। उसमें जैसे अभी हमने बताया आपको फाइव बाई सिक्स और टू बाई फाइव अगर दो नंबर लेते हैं तो उसमें हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, फाइव इंटू फाइव करेंगे, यानी कि न्यूमरेटर इसका फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव और इसका जो होता है डिनोमिनेटर न्यूमरेटर सिक्स टू या ट्वेल्व, तो देखा जा रहा है कि ट्वेल्व छोटा है ट्वेंटी फाइव बड़ा है, तो न्यूमरेटर से हम कंपेयर करेंगे। न्यूमरेटर के हिसाब से फाइव बाई सिक्स का है जो होता है उसका ट्वेंटी फाइव आ रहा है, इसलिए five by six will be greater than two by five. Same method जो होता है Addition, Subtraction, Ascending और डिसेंडिंग के लिए भी यूज़ किया जाएगा। Thank you.